दोस्तों, आज बात करने वाले हैं 18.5 क्रॉस 27 के House Plan की। जैसा कि आपने स्क्रीन पर हमारा थंबनेल देखा होगा, इसी को आज हम डिस्कस करेंगे और बहुत ही बेहतरीन प्लान है। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को मैं डिज़ाइन कर रहा हूँ, जिसमें आपको एक गेस्ट रूम, एक बेडरूम, लेटरिन, बाथरूम, किचन और स्टेयर्स की व्यवस्था मिलती है। यहाँ पर मैंने केवल ग्राउंड फ्लोर डिज़ाइन किया है और बेहतरीन सा लुक दिया है। आपने जैसा कि मेरा थंबनेल देखा होगा, हम इसी को डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप भी कोई मॉडल बनवाना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आपने अभी तक Small House Plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आपका कोई फ्री मॉडल बनवाना चाहता है मुझे कमेंट करें। और दोस्तों, बट फ्री में प्रॉब्लम ये रहती है कि मैं सभी को क्यों रिस्पॉन्स नहीं दे पाता हूँ और एक लोगों का रैंडम मॉडल क्रिएट करके बनाता हूँ। लेकिन अब हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो दिए गए स्क्रीन पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, व्हाट्सअप पर कांटेक्ट कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर दिया गया है। इसलिए आप अगर हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सअप पर कांटेक्ट कर सकते हैं और जिसमें आपको to D model, three D model सब कुछ क्रिएट किया जाएगा। तो चलो डिस्कस कर लेते हैं आज का प्लान, जिसकी चौड़ाई है 18.5 और लंबाई है 27। तो इसी को आज हम डिस्कस करते हैं।
तो दोस्तों ये मॉडल है जो मैं आप बात कर रहा था 18.5 इंटू ट्वेंटी सेवन, ये पूरा मॉडल है। फ्रंट से ये रोड निकला है, आप देख सकते हैं थ्री साइड क्लोज है और फ्रंट से ये रोड आप देख पा रहे होंगे ये निकला है। और ये पूरा फ्रंट व्यू है इसका, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये आपको फ्रंट से देखते हैं, यहाँ पर मैंने एक पेड़ लगा रखा है जिसमें आपको थोड़ा अच्छा लगे। और ये इसका मेन डोर है, उसके ऊपर जाली दिया है। ये एक जो गेस्ट रूम है फ्रंट में, उस पर मैंने एक विंडो दिया है और ये इसकी रेलिंग लगा रखी मैंने, बस ग्राउंड फ्लोर डिज़ाइन किया है। अब हम बात करते हैं इसके पूरे मॉडल की। तो हमेशा की तरीके से हम इसको पहले ट्रांसपेरेंट आपके लिए करके दिखा देता हूँ। तो जैसे आप ट्रांसपेरेंट करेंगे तो ये देखिए मॉडल ट्रांसपेरेंसी में आपको ऊपर से नीचे तक ऐसा दिखने वाला होता है। ट्रांसपेरेंसी में दोस्तों दीवारें हाइड हो जाती हैं, फर्नीचर वगैरह आपका वैसा ही क्या वैसा रहता है। तो अब हम कर देते हैं इसकी ट्रांसपेरेंसी रिमूव और ले आते हैं आपको ओरिजिनल पोजीशन पर। तो ये पूरा मॉडल आप देख पा रहे होंगे। अब हम इसको ले चलते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर पर। तो जैसे हम ग्राउंड फ्लोर पर आते हैं तो ये देखिए दोस्तों, मैं जूम कर देता हूँ। ये आप मेन डोर ये है, मेन डोर जैसे एंट्री करेंगे तो सबसे पहले आपको मिल जाती है स्टेयर्स। ये गैलरी लगभग आपकी दोस्तों छः फीट की है, जिसमें आपका ये स्टेयर्स है, वहाँ अंदर से आप चढ़ेंगे और आकर फिर ऐसे मुड़ जाते हैं। तो इसी के नीचे आपको जगह वगैरह मिल जाती है और यहीं से आप पार्किंग के लिए बाइक वगैरह पार्क कर सकते हैं। सबसे पहले फिर आपको एक मिल जाता है गेस्ट रूम। ये देखिए गेस्ट रूम है जिसका डोर मैंने इधर से दिया है। आप यहाँ से एंट्री करेंगे, ये आपका गेस्ट रूम है, यहाँ टीवी वगैरह सोफ़ा वगैरह रख सकते हैं। और इसकी वेंटिलेशन के लिए मैंने यहाँ पर दोस्तों एक विंडो दिया है फ्रंट में। आप चाहें तो यहाँ पर एक डोर दे सकते हैं। आप अगर गेस्ट रूम में बाहर से भी डोर रखना चाहते हैं तो यहाँ से देख सकते हैं। अब हम एंट्री करते हैं यहाँ पर आगे। तो सबसे पहले आपको ये मिल जाता है आपका लेटरिन और बाथरूम, ये देखिएगा।
ये आपका लेटरिन बाथरूम जो कि आपका दरवाज़ा इधर से है, ये लेटरिन बाथरूम मिल जाता है और फ्रंट में बिल्कुल आपको किचन मिल जाता है। तो ये जो गैलरी गया छः फीट का, उसी छः फीट में आपका ये पूरा किचन मिल जाता है एरिया, जो कि डोर आपका यहाँ से दिया है। और दोस्तों ये आपको एक बेडरूम दिख रहा होगा, ये देखिएगा ये पीछे वाला बेडरूम, तो इसके लिए डोर मैंने यहाँ से दिया है। इस बेडरूम की साइज़ की बात करें तो ये लगभग आपका बारह बाई बारह फीट में यहाँ पर डिज़ाइन हो जाता है। बारह बाई बारह का, ये बारह बाई दस का यहाँ पर लगभग आपको मिलता है रूम। और ये आपका बीच में जो दिख रहा है ये लेटरिन बाथरूम के लिए कंबाइंड मैंने यहाँ पर स्पेस बना रखा है। तो यही पूरा मॉडल आपको कैसा लगा, आप यहाँ पर जो भी रखना चाहें वो रख सकते हैं, वो आप पर डिपेंड करता है। रही बात आंगन की, तो ये आंगन अब यहाँ पर दोस्तों एक क्या होता है, जब भी आप घर बनवाते हैं तो घर के अंदर ही मोटर लगवाते हैं, नल लगवाते हैं, उसके लिए भी स्पेस रखना आवश्यक होता है, क्योंकि तो उसके लिए आप स्पेस यहाँ जीने के नीचे लगा सकते हैं, साइड में बिल्कुल आप यहाँ लगा सकते हैं। अन्यथा आपका जो ये स्पेस बचता है यहाँ पर आप एक नल या मोटर लगवा सकते हैं। और ये पूरा प्रॉपर तरीके से 18.5 क्रॉस 27 का House Plan है। तो ये तो इसका ग्राउंड फ्लोर की बात हो गई। अब हम इससे ले चलते हैं फर्स्ट फ्लोर पर। तो जैसे फर्स्ट फ्लोर पर आते हैं तो ये देखिएगा फर्स्ट फ्लोर है, स्टेयर्स के माध्यम से जैसे ऊपर आएंगे तो ये पूरी छत है, चारों तरफ तीन से साढ़े तीन फीट का बाउंड्री है। और ये दोस्तों रेलिंग है, ये मैंने थोड़ी डिज़ाइनदार गेट के ऊपर राउंड रेलिंग बनाई है और इधर ये देखिए रेक्टेंगुलर टाइप का रेलिंग बनाया है मैंने। तो ये आप देख सकते हैं ये रेलिंग है जिसमें आपका घर और भी खूबसूरत लगे। और ये आपकी छत हो जाती है इसको ढकने के लिए। यहाँ पर मैंने एक राउंडेड विंडो दिया वेंटिलेशन की वजह से, और ये डोर है जिससे आप छत पर ऊपर आएंगे। तो ये पूरा 18.5 क्रॉस 27 का House Plan है। कैसा लगा हमें कमेंट करें। और इसमें और कुछ डिज़ाइन नहीं किया मैंने, केवल ग्राउंड फ्लोर ही डिज़ाइन किया है। और ये पूरा कंप्लीट आपका 18.5 क्रॉस 27 में डिज़ाइन हो।
तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे Small House Plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब कर लें। और ये वीडियो अगर आप फेसबुक पर वॉच कर रहे हैं तो आप हमारे न्यूटेक पेज को ज़रूर फॉलो कर लें। वहाँ पर भी मैं रिक-, अ, लगातार वीडियो डालता रहता हूँ House Plan से रिलेटेड, और आपको मल्टीपल से, अ, डिज़ाइन वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.